दोस्तों, इंडिया बनाम वेस्ट इंडीज के बीच चौथा टी ट्वेंटी मुकाबला 6 अगस्त को खेला जाएगा और ये मुकाबला दोनों टीमों के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंस रहने वाला है। जहां टीम इंडिया ये सीरीज जीतने के लिए मैदान में उतरेगी तो वहीं वेस्ट इंडीज टीम ये सीरीज बचाने के लिए मैदान में उतरने वाली है। तो ऐसे में Playing 11 में काफ़ी बड़े बदलाव देखने को मिलने वाले। तो दोनों टीमों की Playing 11 क्या रहने वाली है, वो इंडिया के टाइम पर यह मुकाबला कितने बजे start होने वाला है, साथ में प्री Prediction भी करने वाला कौन सी टीम में मुकाबला जीतने वाले। तो दोस्तों वीडियो में अंत तक बने रहना और अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। तो आइए चलो वीडियो start करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं दोनों टीमों की Playing 11 की। तो टीम इंडिया की Playing 11 रोहित शर्मा, सूर्य कुमार यादव ओपन करने वाले हैं। तीन नंबर पर श्रेयस अय्यर, दीपक हुडा, ईशान किशन में से कोई एक। चार नंबर पर ऋषभ पंत, पांच नंबर पर हार्दिक पांड्या, छह नंबर पर रविंद्र जडेजा, सात नंबर पर दिनेश कार्तिक, आठ नंबर पर रविचंद्र अश्विन या फिर रवि बिश्नोई, नौ नंबर पर भुवनेश्वर कुमार, दस नंबर पर हर्षल पटेल या फिर अवेश खान और ग्यारह नंबर पर अर्शदीप सिंह रहने वाले हैं। करते हैं वेस्ट इंडीज की Playing 11 की। तो ब्रेंडन किंग किलमेट्स ओपन करने वाले हैं। तीन नंबर पर कैप्टन निकोलस पूरन, चार नंबर पर रोमन पॉल, पांच नंबर पर शिमरन हेटमायर, छह नंबर पर डेविन थॉमस या फिर सैम ब्रुक्स, सात नंबर पर जेसन होल्डर, आठ नंबर पर अकील हुसैन, नौ नंबर पर ओडियन स्मिथ, दस नंबर पर अल्जारी जोसेफ और ग्यारह नंबर पर ओबेड मका या फिर हेडन वॉल्श जूनियर रहने वाले हैं। तो दोस्तों ये रही दोनों टीमों की Playing 11 जो चौथे टी ट्वेंटी मुकाबले में रहने वाले काफ़ी बड़े बदलाव के साथ दोनों टीमें मैदान में उतरने वाली हैं। अब बात कर लेते हैं Date & Timing की। तो चौथा टी ट्वेंटी मुकाबला 6 अगस्त को खेला जाएगा और ये मुकाबला इंडिया के टाइम अनुसार रात को आठ बजे से start होने वाला है।
कर लेते।
लेते हैं प्री एंड Prediction की। तो जैसा कि पांच टी ट्वेंटी मैचों की सीरीज में टीम इंडिया दो एक से आगे चल रही है, जहां पहले टी ट्वेंटी मैच में टीम इंडिया को जबरदस्त जीत मिली तो वहीं दूसरे में वेस्ट इंडीज टीम ने जीता। तीसरे टी ट्वेंटी मुकाबले में टीम इंडिया ने जबरदस्त परफॉर्म करके पूरे आठ विकेट से जीत लिया था। तो दो एक से टीम इंडिया इस सीरीज में आगे चल रही है और चौथा टी ट्वेंटी मुकाबला दोनों टीमों के लिए काफी ज्यादा महत्वपूर्ण रहने वाला है। अगर हम Playing 11 का Comparison करें तो टीम इंडिया का टॉप ऑर्डर काफी ज्यादा मजबूत नजर आ रहा है वेस्ट इंडीज से, तो वहीं मिडल ऑर्डर दोनों ही टीमें काफी ज्यादा बेहतर हैं मिडल ऑर्डर में, लेकिन लोअर ऑर्डर में टीम इंडिया फिर एक बार काफी ज्यादा मजबूत दिखाई दे रही है। तो टीम इंडिया चौथा टी ट्वेंटी मुकाबला भी जीत सकती है। वैसे आपको क्या लगता है कौन सी टीम चौथा मुकाबला जीतेगी, वो आप हमें comment करके ज़रूर बताएं। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। Thank you so much for watching this video.